नमस्कार दोस्तों, India ab bolega news चैनल में आप सभी का स्वागत है। बरसठी थाना क्षेत्र के सराय विक्रम गांव में शनिवार की रात घर से महज 500 मीटर की दूरी पर एक वनवासी युवक की ईंट से सर कूचकर हत्या कर दी गई। आरोपियों ने शव को छिपाने के लिए झाड़ी में फेंक दिया। रविवार को सुबह जब ग्रामीणों की नजर पड़ी तो police को सूचना दी गई। घटना स्थल पर पहुंची police ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। डॉग स्क्वाड की टीम से भी मदद ली गई। इस मामले में मृतक की पत्नी की तहरीर पर गांव के ही दो लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। सराय विक्रम गांव निवासी 40 वर्षीय पंधारी वनवासी पुत्र बिरजू शनिवार को गांव के दो युवकों के साथ कहीं निकला था। पंधारी की पत्नी छन्नो बच्चों को लेकर किसी रिश्तेदारी में गई हुई थी, इसीलिए घर में किसी को उसके बारे में जानकारी भी नहीं मिली। रविवार की सुबह गांव के दक्षिण तरफ भगवान सिंह के घर के पास झाड़ी में निर्वस्त्र शव मिला है। नजदीक जाकर देखा गया तो उसका सिर ईंट से कूचा गया था। जहां शव मिला वहां से करीब 40 फीट की दूरी पर खून के धब्बे भी मिले हैं। जिस ईंट से कूचा गया था वह भी पास में ही बरामद किया गया। ग्रामीणों ने बताया कि रात 8 बजे तक पंधारी गांव के ही कुछ लोगों के साथ घूम रहा था। उसके बाद क्या हुआ किसी को भी नहीं पता चला। मृतक की पत्नी छन्नो ने आरोप लगाया कि गांव के ही गोविंद और बउआ ने शराब पिलाकर हत्या की है। थाना प्रभारी दिनेश कुमार ने बताया कि मृतक की पत्नी की तहरीर पर दो लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। आरोपितों की तलाश की जा रही है। घटना स्थल का निरीक्षण करने के बाद सीओ अशोक सिंह ने शीघ्र खुलासा करने की बात कही है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।